हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब आई होप आप लोग बहुत ही जाद अच्छ होंगे सो कैसा लग रहा आज का यह लुक इस्पेशली फोर मैरेट गर्स के लिए मैंने किया है जिन लोगों के भी रिजेंट शादी होई है उन लोग यह मेकप लुक क्रिएट कर सकते हैं अगर आपके घर में शादी है या फिर कोई चुटा मोटा जो होता है ना फंक्शन पार्टी या रिंग सेर्वानी उसमें भी आप यह लुक क्रिएट कर सकते हो बहुत अच्छा लगेगा आपके ऊपर बहुत अच्छा जाएगा बहुत ही गॉज़स लुक है सिंपल भी लग रहा है और जो एरिंग से कारण आपका यह बीक लुक बहुत जादा है भी भी लग रहा है तो डेफिनिटली आपको प्राइमर बहुत अच्छा है गाइस बहुत बजट में मिल जाएगा आपको मैंने इसे परपल डॉट कॉम से खरीदा था एंड इसे क्या करना अपने पूरे फेस पे अपलाई करना है इस्पेशली फोर टी जोन एरिया जहां मुझे बहुत जादा पसीना आता है यानि बहुत बिंडेशन है जरूर प्राइमर यूज करना लिभा मैंने निविया का यूज किया है यहां पर स्वीच बीटी का मैं यूज कर रही हूं फांडेशन यह मेरा बहुत अच्छा पांडेशन है गाइस सुब्स बिच का है यानि सुइस बेटी आपको बहुत अच्छे प्रड़क्स बजट में इसके हाई रेंज के विए अगर आप लेना चाहते हो तो आपको एब लेवल है ऑनलाइन मार्केट तो आप ले सकते हो एंड मेरा शेड जीरो वन है बहुत अच्छा फॉंडेशन है वाटर पूरूफ है बहुत अच्छा फॉंडेशन में कित तारीफ बहुत दिनों से मैं यूज करी हूं और मेरा अल्मूस्ट खत्म होने वाला है सो मैं सकेंड बॉटल करेदनी के तारी में लगी हूई हूं सो मैं क्या क्या हुआ हूं बहुत लिए लिटेटल एमॉंट में इसे अपलाइ किया पूरे फेसपे आप देख सकते बहुत कम मैं य इसके बहुत ज़्यादा पतली है तो मैं ज़्यादा फॉर्टेशन यूज नहीं करती कभी भी सो उसके बास तो इस बेटी का मैं ले रही हूँ बेस इलुमिनेटर यह मेरा गोल्डन पिंक शेड है यह स्पेशली हाइलाइटर का काम करता है मैं अपने हाई पॉर्ट पे अपलाई कर रहे हूं यानि चिक बोन पे और फॉरेट पे नोस पे क्यूपिट पे मतब अब जहां जहां इसे यूज करते हो अपने कंसीलर को नो वहां वहां पर इसे पहले यूज कर ले ठीक है या तो फॉर्टेशन लगाने की पहले या तो इस पे बहुत अच्छी से चमक आ गई है एंड उसके बाद मैं यहां पे स्विस्बीटी का ले रही हूं सैंड सेवल कंसीलर यह देखिए मैंने फॉंटिशन भी उसी का यूज कर रही हूं एंड जो बेस ऐलुमिनेटर मैंने लिया था यानि जो मेरा हाइलाइक्टर का काम कर क्योंकि मुझे यह बहुत सारे प्रोड़क्ट बहुत ही बजट पे मिल गया थे मैंने इसे अमेज़न से खरीता था बहुत टाइम हो गया गाइस मुझे याद नहीं आपको लेकिन सारे विपसाइट पे आपको मिल जाएंगे तो कंसीलर को सेम वहां पर यूज करना हाइप करती हूं जहां-जहां मुझे प्रॉब्लम होती है दाग धब्बे होते हैं पिंपल्स वेगार कभी कभी हो जाते उसको भी बहुत अच्छे से कवर अप करेगा और डार्क सकल तो सबको होते हैं तो उसको भी कवर अप करने के लिए आप अपना कंसीलर यूज कर सकते हो सो कांटूर की एरिया के पास मैं श्चो यह लाय किए थोड़ा सा मैं फ्यूट चोड़ दिया ताकि वहां पे मैं कॉंट दूर नहीं तो मेरा कंट्र नहीं लागाई आपको अपनी अपनी कांसीलर को अपना करना कि मैंने अबिस का में सब्लेंड कर सकतो थे पर अचा वेनिस मैं यहां पर contour stick यूज कर रहे हूं मैं अभी cream based makeup look create कर रहे हूं इसलिए मैंने यूज किया है अगर आप पूरा makeup कर लेते हो contouring नहीं की है आप compact यूज करने के बाद अपना powder form वाला contour होता है उसे यूज कर सकते हो आप यहां पे powder form वाला बिल्कुल भी मत यूज करना क्योंकि आपका पूरा makeup क्रेक की हो जाएगा और पैची लगेगा बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा और जब मैंने foundation अप्लाई किया तो वही मेर करना ठीक है नोस को क्या करना नीचे की तरफ ब्लेंड करना एं फॉरेट को भी मैं अच्छा से ब्लेंड कर रही हूं अपने contouring को एरिया को अच्छा से ब्लेंड करना है ठीक है यह तो होगी हमारी contouring उसके बाद क्या करना अपने makeup को set करना है यानि जहां जहां आपने concealer को यूज करने का वादा बिल्कूल वह स्वेट नहीं आता है वो ग्राइब हो जाता है इसलिए ап incluso ऐसे में TOP उपर अप्लाई कर रही हूं और इसे अच्छे सेम ब्लेंडर की हल्प से अच्छे से ब्लेंड करना है एक बात ध्यान रखना कभी आई का जो कंसिलरों से दबा दबा के मत यूज करना नहीं तो आइस में बहुत दर्द होगा और जब आप अपने आइस को खोलोगे ना तो आ बहुत बहुत ब्लू क्लरा नहीं दिखता है और बहुत डर्क कलर मुझे नहीं करना था बिल्कुल लाइट उप्लाइ किया एंड सेकेंड बार हे इस लिए सकाई ब्लू की क्योंकि मैंने वेर किया हुआ है स्काई ब्लू की कुर्ती सो मैं सोच्छी थी थोड़ा सा मिलता- चिलता मेकप आई का किया जाए सो मैं से सिर्फ एपने लेड़ पे अप्लाइ करें हूं आप देख सकते हो बहुत अच्छा सा कभर जाया है स्वारी बहुत अच्छा सा एक आई मेकप लुक अपको दिख रहा होगा और आप बिलकुल मत घर आना कि अब आई मेकप अच्छा हो अच्छे से एंड इसे क्या होगा दो कलर मेरा होगा स्काइबलू एंड ग्लिटर का सिल्वर कलर है यह बहुत ही अच्छा है ग्लिटर आइलाइनर इसे मैं हमेसा क्या करते हूं जब भी शिमर की जरुवत होती तो भी आप इसे अपलाई कर सकते हो अगर आपके पास आई श मैं आज कोई फॉल्स यूज नहीं करें इसलिए मैं थोड़ा सा मोटा आई लाइनर यूज कर रही हूं और आप चाहे तो अपने हिसाब से कर सकते हूं मेरा ऐसा कोई जरूरी नहीं कि मैं बहुत ज्यादा मोटा भी करती हूं कर बहुत पतला भी बना ले त्यूबिंग तो मैं अच्छे से अपलाई किया तो उतना अच्छा से नहीं दिख रहा था इसलिए मैं इन बाइब का अपना आई लाइनर यूज कर रही हूं इसे भी मैंने परपल से खरीदा था तो क्या होता है जब आपकोई ग्लिट्री यूज करते हो ना गिट्ली आई शाड़ो तो क्य मैं थोड़ा सा आगी की तरफ भी से निकाल रही हूं ताकि मेरा थोड़ा सा आई ड्रामाटिक लगे एंड थोड़ा सा डिफरेंट लगे ओके सो उसको करने के बाद स्काई ब्लू को मैं अपने वाटरलाइन के नीचे में अच्छे से समझ कर रही हूं यानि आपको ब्लें अच्छा है बजट का है 180 रुपीज मैं साइथ खरदा था इसे बहुत दिनों से मैं से यूज कर रही हूं यह तो साल आपको दिख रहा हूं का बहुत जाता मैंने खत्म भी कर चुकी हूं और बचा हुआ है लास्ट का तो मैं इसे अपलाई करूंगी और इसकी ब्लेंड कर देना है क्योंकि जब पैन पॉंडर फॉर्म है यह तो क्रीम वाला है और इसको यूज करने से कहीं बन जाता है तो वह अच्छा से ब्लेंड हो जाता है ठीक है यहां पर फेसे कैनिड़ा का में ले रही हूं अपना मस्करा आनि यह मस्करा बहुत अच्छा है गाइस मैंने अच्छा है आपको अच्छा वॉल्यूम देता है आपके लेंड को बत अच्छे से स्ट्रेट कर टाइप के फॉल्स को आपको मतलब रियल बिल्कुल फॉल्स लगने लगेगा मैं फॉल्स लासे बहुत कम यूज करती हूं क्योंकि मुझे उतना पसंद नहीं है सो क्योंकि बहुत ज़ादा है विनिस मुझे फिल होती है तो मुझे लगता है तिंक आपके सब बें ऐसा होता होगा तो आप भी लगाना पसंद नहीं करते हों तो मैं यूज करते हूं ठीक है मैं ब्लश यूज कर चुकि हूँ हूँ आपने ध्यान भी नहीं है यहां पर मैं लेरी दि सैंपेन कलर मैं इसे पिक कर रही हूं फोर्स आपको हाइलाइटर मिल जाता है एक ब्रॉंजर भी मिल जाता है आपको तो यह हाइलाइटर बहुत अच्छा है गाइस और ब्लश मैंने कौन सा यूज के आपने देख लिया होगा ना तो प्लीज आप माइन मत करना मुझे बि सल्मोन है यह यह बिल्कुल रेड है मुझे बहुत अच्छा लगता यह लिपस्टिक अगर आप शादी होने वाली है और हो चुकी है तो आप इस लिपस्टिक को डेफिनेटली ट्राइब करो बहुत अच्छा है सबसे अच्छा प्लस पॉइंट है कि यह बहुत देर से जा कर देना है और कॉमेंट के तुरू मुझे जरूर बताएगा आपको यह कैसा लगा मेरा आज का लोग और डेफिनेटली से जरूर ट्राइब करना सो कल मिलते हुए वीडियो के साथ तिल दिन बाए बाए